Arithmetic progressions exercise 5.2 का आप करेंगे Question number 16। Determine the AP whose third term is 16 and the seventh term exceeds the fifth term by 12। ठीक है, तो यहाँ पर थर्ड टर्म दे रखे 16 और सातवां टर्म जो है वो पांचवें टर्म से 12 ज्यादा है, हमें वो AP पता करनी है। ठीक है, तो जो जो गिवन है हम वो लिख लेते हैं। पहले तो थर्ड टर्म दे रखा है यानी ए थ्री, ए थ्री गिवन है कितना 16। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। दूसरा सेवंथ टर्म जो है ना पांचवें टर्म से 12 ज्यादा है, यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि A seven equal to A five plus twelve. इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम फिफ्थ टर्म में 12 जोड़ देंगे तो वो सेवंथ टर्म के बराबर आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब यहां से दो इक्वेशन हमारी बन जाएंगी। ए थ्री का मतलब क्या होता है, A plus two D, A plus two D, ठीक है, इक्वल टू सिक्सटीन। और ये कैसे आता है, A plus N minus one into D में एन की जगह हम थ्री लिखेंगे तो थ्री माइनस वन कितना आ जाएगा टू। ऐसे ही देखो यहाँ से चलो एक इक्वेशन तो ये बन जाएगी। चलो पहले तो हम इसको काम खत्म करते हैं इसका, ये होगी हमारी इक्वेशन वन। ए सेवन का क्या हो जाएगा, A plus six D equal to A five का क्या हो जाएगा, A plus four D plus twelve. ठीक है, दोनों तरफ से ए और ए कैंसिल आउट हो गया, क्या बचता है यहाँ बचा सिक्स डी, फोर डी को भी इधर ले आओ तो minus four D equal to यहाँ पर ट्वेल्व है तो ट्वेल्व लिखा, तो चलिए सिक्स डी में से फोर डी जाएगा two D equal to twelve. यहाँ से डी की वैल्यू निकालेंगे तो twelve upon two, two six जा ट्वेल्व, तो डी की वैल्यू आ जाती है कितनी सिक्स। अब ये डी की वैल्यू उठाकर हम पुट कर देते हैं यहाँ फर्स्ट इक्वेशन में। ठीक है, तो क्या आ जाता है चेक करते हैं, a plus two D, D की वैल्यू सिक्स यहाँ पुट कर देते हैं इक्वल टू सिक्सटीन। तो ए इक्वल टू कितना आ जाएगा सिक्सटीन, टू सिक्स हो जाएगा ट्वेल्व और दूसरी तरफ ले आएंगे तो माइनस का ट्वेल्व, कितना आ जाएगा सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व फोर, तो ए की वैल्यू आ गई फोर। अब आप देखिए ए यानी फर्स्ट टर्म आ गया, डी यानी सिक्स आ गया। अब हमारी AP क्या बनेगी, AP देखो होती है हमारी ए, फिर इसमें डी जोड़ देते हैं ए प्लस डी और फिर ए प्लस टू डी, इस तरह से हमारी AP बन जाती है। तो फर्स्ट टर्म हमारा फोर, फोर में डी जोड़ेंगे तो फोर प्लस सिक्स कितना हो जाएगा टेन, टेन में हम फिर से डी जोड़ देंगे तो हो जाएगा ये सिक्सटीन, सिक्सटीन में फिर से डी जोड़ देंगे यानी कि सिक्स जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी टू। ठीक है, और हम यहाँ पे डॉट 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 लगा देंगे। चलिए ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारा कंप्लीट हो गया, AP हमारी बन गई। अब करेंगे question number seventeen, find the twentieth term from the last term of the AP. देखिए AP दे रखी है, इस AP में हमें लास्ट से ट्वेंटियथ टर्म पता करना है। ठीक है, तो देखिए इसको करने के दो तरीके हैं हमारे पास। एक तो हम इस AP को उलट दें, यानी लास्ट वाली टर्म पहले लिख दें फिर इस तरह से, यानी कि इसको रिवर्स फॉर्म में लिख दें, और एक तरीका और होता है, तो मैं आपको इसी मेथड से बताता हूँ, ये मेथड कहीं ज़्यादा आसान है। ठीक है, तो हम लिख लेते हैं on reversing the AP, on लिख देते हैं पहले ऑन रिवर्सिंग द AP. जब AP को हम रिवर्स कर देंगे तो AP हमारी बन जाएगी क्या, 253 comma dot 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 लगा दिया, 13 कॉमा 8 कॉमा 3, इस तरह से एपी बन जाएगी हमारी। तो इस कंडीशन में अब इस एपी में जो शुरू से जो ट्वेंटी टर्म होगा वो इस एपी का लास्ट का ट्वेंटी टर्म होगा, मतलब लास्ट की तरफ से ट्वेंटी टर्म होगा, एक ही बात है। तो इस एपी को हमने उलट दिया यानी रिवर्स करके लिख दिया। अब स्टार्टिंग का ट्वेंटी टर्म निकाल लेंगे, आंसर सेम आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ से इसमें ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है 253 और डी की वैल्यू निकाल लेते हैं तो देखो डी क्या आएगा, इसमें से इसको घटा दो चाहे इसमें से इसको घटा दो, एट माइनस थ्री कर देते हैं तो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। सॉरी ये माइनस फाइव आएगा, ठीक है, डी इक्वल टू आएगा माइनस फाइव, एट में से थर्टीन घटाए तो माइनस का फाइव आ गया, डी आ गया, ए आ गया। अब हम निकाल लेते हैं क्या, ट्वेंटी टर्म पता करना है, तो देखो चलो ट्वेंटी टर्म के लिए हम क्या करेंगे, ए ट्वेंटी निकालना है, तो इसके लिए फॉर्मूला हमारा A plus N minus one into D, यही फॉर्मूला होता है, और एन हम ले लेंगे ट्वेंटी क्योंकि ए ट्वेंटी निकाल लेना, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी ठीक है। तो ए हमारा है क्या two fifty three, two fifty three plus N हमारा ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी माइनस वन कितना हो जाएगा नाइनटीन, और डी की वैल्यू कितनी निकाली हमने माइनस का पाँच, तो क्या आएगा टू फिफ्टी थ्री और नाइनटीन फाइव जो होता है नाइन्टी फाइव और माइनस में तो माइनस का नाइन्टी फाइव कर देते हैं, माइनस कितना आएगा तो देखिए ये आ जाएगा वन फिफ्टी एट, ठीक है, वन फिफ्टी एट आ गया प्लस में, यही हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो आंसर आ गया वन फिफ्टी एट। ये क्वेश्चन खत्म, क्वेश्चन नंबर एटीन करेंगे आप। The sum of the fourth and eighth terms of an AP is 24। यहाँ पर देखिए फोर्थ टर्म और एट्थ एट्थ टर्म इन दोनों का सम दे रखा है 24, and the sum of sixth and tenth term, sixth और टेंथ टर्म का जो सम दे रखा है वो दे रखा है 44। Find the first three terms of the AP, हमें एपी के पहले तीन टर्म्स पता करने हैं। तो देखिए जो गिवन है ना फोर्थ एंड एट्थ टर्म का, यानी कि यहाँ पे हम लिख सकते हैं A four plus A eight, इन दोनों टर्म का सम दे रखा है 24। नेक्स्ट जो दे रखा है sum of sixth and tenth term, यानी कि A six plus A ten, इन दोनों का सम दे रखा है 44। हमें एपी पता करनी है, तो चलिए पहले यहाँ से एक इक्वेशन बन जाएगी। देखो ए फोर का मतलब क्या होता है, ए प्लस थ्री डी, अगर हम एन की जगह हम हम ले गए फोर तो फोर माइनस वन क्या हो जाएगा थ्री, प्लस ए एट की जगह क्या हो जाएगा A plus seven D equal to twenty four. आगे सॉल्व करते हैं, ए और ए हो जाएगा two A plus three plus seven हो जाएगा ten D equal to twenty four. अब देखिए इस पूरी इक्वेशन में टू हम कॉमन ले सकते हैं। दूसरा तरीका ये कि हम इस पूरी इक्वेशन को हम टू से कैंसिल आउट कर दें, तो क्या हो जाएगा A plus five D equal to twelve, ये बन जाती है हमारी एक इक्वेशन, ठीक है। मैंने क्या करा, यहाँ से यहाँ से यहाँ से टू से कैंसिल आउट कर दिया सबको। अब ऐसी जरा इस इक्वेशन को देख लेते हैं, चलो लाइन खींच लेता हूँ यहाँ। ए सिक्स की जगह लिख देंगे A plus five D ए टेन की जगह लिख देंगे A plus nine D equal to forty four. A और ए टू ए हो गया, plus five D plus nine D fourteen D हो गया इक्वल टू फोर्टी फोर। यहाँ पर भी हम पूरी इक्वेशन को टू से कैंसिल आउट कर देंगे, क्या हो जाएगा A plus seven D equal to twenty two. यहाँ पर आपको कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप डायरेक्ट भी कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मार्क्स आपको पूरे मिलेंगे। ये इक्वेशन फर्स्ट और ये इक्वेशन सेकंड, इन दोनों इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर देते हैं। चलो पहले हमारी इक्वेशन है first A plus five D equal to twelve, इसके नीचे दूसरी इक्वेशन लिख देते हैं A plus seven D equal to twenty two. Line खींच देते हैं और लिख देते हैं हम ऑन सब्ट्रैक्टिंग, ठीक है, और सब्ट्रैक्टिंग जब लिखते हैं तो साइन हम इनके चेंज कर देते हैं नीचे वालों के, तो ये कैंसिल आउट हो गए। फाइव माइनस सेवन माइनस का two D equal to twelve minus twenty two minus का टेन, दोनों से माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाएंगे। D equal to ten upon two, यानी कि डी इक्वल टू आ गया फाइव, डी आ गया। अब डी की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो ए भी आ जाएगा। Therefore A plus five D equal to twelve, यहाँ से ए निकाल लेते हैं तो ए प्लस फाइव और डी की वैल्यू कितनी है फाइव, तो five into five equal to twelve, तो ए इक्वल टू क्या आएगा ट्वेल्व तो है ही इधर, माइनस ये प्लस जो प्लस में फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव उधर चला जाएगा, माइनस का ट्वेंटी फाइव, ये बचा कितना थर्टीन, माइनस का थर्टीन, ए आ गया कितना माइनस का थर्टीन। अब यहाँ से हमें ए पी भी बनानी है, तो देयरफॉर ए पी हमारी क्या होगी, ए पी हमारी होती है जो फर्स्ट टर्म लिख देते हैं पहले, तो फर्स्ट टर्म लिख दिया हमने माइनस थर्टीन। नेक्स्ट टर्म क्या होगा, इसमें हम डी जोड़ देंगे, तो देखो माइनस थर्टीन में अगर डी जोड़ देंगे तो माइनस थर्टीन प्लस फाइव कितना हो जाएगा, माइनस का एट हो जाएगा, ठीक है, माइनस का एट हो जाएगा। अब माइनस एट में हम प्लस फाइव जोड़ेंगे तो माइनस का थ्री हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से हमारी एपी बन जाएगी। चलो क्वेश्चन नंबर एटीन हो गया, आप करेंगे question number nineteen. Subba Rao started work in 1995 at an annual salary of rupees 5000 and received an increment of rupees 200 each year. देखिए सुब्बा राव ने अपना कोई काम स्टार्ट किया था 1995 में, और जो सालाना जो सैलरी मिलती थी, एनुअल सैलरी मिलती थी, वो रुपीज फाइव थाउजेंड मिलती थी, और हर साल दो सौ रुपये का इंक्रीमेंट मिलता था, यानी कि इंक्रीज हो जाती थी उसकी सैलरी, कितनी, दो सौ रुपये हर साल बढ़ जाते थे। In which year did his income reach seven thousand. अब हमें ये बताना है कि किस साल में उसकी इनकम सात हजार रुपये पहुंच जाएगी, ठीक है, या पहुंची थी, ठीक है, किस साल उसकी इनकम सात हजार रुपये पहुंची थी, ठीक है। चलो पहले तो देखो रुपीज थी कितनी, फाइव थाउजेंड पहले स्टार्टिंग में, यानी कि जो पहली साल सैलरी थी पांच हजार, उसके अगले साल देखो दो सौ रुपये दो सौ रुपये बढ़ते आ रहे हैं ना, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि ए तो हो गई, ए हो गई, चलो हमारी मैं लिख देता हूँ, ए हो गई हमारी फाइव थाउजेंड, और क्योंकि दो सौ रुपये बढ़ रहे हैं हर साल तो डिफरेंस हो गया कितना दो सौ, ये सब रुपीज में, ठीक है। तो हमारी जो एपी बन जाएगी वो क्या बन जाएगी, फाइव थाउ-, फाइव थाउजेंड, पाँच हज़ार, फिर उसमें दो सौ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड, फिर हम दो सौ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। ठीक है, इस तरह से हमारी एपी बन जाएगी। तो यहाँ पूछा है कि कितने साल बाद या किस साल में उसकी इनकम पहुंची थी सेवन थाउजेंड। तो यहाँ पर जो ए एन है मैं यहाँ लिख देता हूँ, लास्ट जो टर्म है कितनी सेवन थाउजेंड, हमें एन यहाँ पता करना है। तो यहाँ पर देखो फॉर्मूला हमारा होता है A N equal to A plus N minus one into D. A N हमारा कितना seven thousand equal to A कितना five thousand plus N minus one, N पता करना है और डी कितना है टू हंड्रेड। चलिए फाइव थाउजेंड को इधर ले आते हैं माइनस में, तो seven thousand minus five thousand equal to N minus one, N minus one into two hundred है ना, तो इधर आएगा अपॉन में, अपॉन में आ जाएगा दो सौ। सात हज़ार में से पाँच हज़ार जाएंगे तो ये बचेगा two thousand upon two hundred equal to N minus one. Zero से दो, दो जीरो से दो जीरो, यहाँ से टू टेन या ट्वेंटी, तो एन इक्वल टू कितना आ जाएगा माइनस वन इधर चला जाएगा तो N equal to ten plus one यानी कि ग्यारह साल। तो आफ्टर इलेवन ईयर, ठीक है, तो आंसर आ गया इलेवन ईयर। तो after eleven year his income reach seven thousand. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हमारा कंप्लीट हो गया। अब करेंगे Question number 20, Arithmetic progressions exercise 5.2 का। अब करेंगे Question number 20 और यह इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन भी है। Ramkali saved rupees five in the first week of a year. ठीक है, रामकली पांच रुपए सेव करती है साल के पहले हफ्ते में, and then increase her weekly saving by rupees one point seven five, और हर हफ्ते उनकी जो वीकली सेविंग है वो वन पॉइंट सेवन फाइव बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है। यानी पहले हफ्ते पांच रुपए और अगले हफ्ते क्या होगा five point five plus one point seven five, इस तरह से। If in the nth week her weekly savings become twenty point seven five, find N. अब यहाँ पर देखो nth week में कुछ एन हफ्ते बाद उनकी जो वीकली सेविंग हो गई वो ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव। अब हमें एन पता करनी है, यानी कि कितने हफ्ते लग गए वीकली सेविंग पहुंचने में ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है, चलिए जो rupees five in the first week है तो हम ये लिख देंगे A equal to rupees five, यानी ए इक्वल टू फाइव। अब डी कितना है, हर हफ्ते इंक्रीज हो जाती है वन पॉइंट सेवन फाइव, हर हफ्ते one point seven five rupees increase हो जाते हैं। अब हमें पता करना है कि एन क्या होगा, और साथ में एक ये चीज दे रखी है ए एन, ए एन यानी कि एनथ टर्म जो आ गई कितनी ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव, जो वीकली सेविंग है पहुंच गई ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव। हमें एन पता करना है, तो देखिए ए एन का फॉर्मूला लगा देते हैं, A N equal to A plus N minus one into D. A N कितनी है twenty point seven five equal to A, यानी फर्स्ट टर्म कितनी है पाँच, प्लस एन हमें पता नहीं, N minus one into D पता है हमें वन पॉइंट सेवन फाइव। फाइव को इधर पहुंचाते हैं माइनस में तो twenty point seven five इक्वल के बाद है फाइव तो इधर ले आते हैं तो माइनस का फाइव हो जाएगा, equal to N minus one, और इसके साथ ये मल्टीप्लाई में इसको हम इधर पहुंचा देंगे डिवाइड में, कितना वन पॉइंट सेवन फाइव। तो ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव में से फाइव घटा देते हैं तो ये बचेगा फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, upon one point seven five equal to N minus one. अब देखो पॉइंट के बाद दो डिजिट, ऊपर भी पॉइंट का दो डिजिट, तो पॉइंट से पॉइंट कट गया, नीचे वन सेवेंटी फाइव ऊपर ही, चलो फाइव से कैंसिल आउट कर देते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन बचेगा टू और फाइव, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव। ऊपर देखते हैं फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिर फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, तीन सौ पंद्रह और नीचे पैंतीस, ठीक है। फिर से फाइव से काट देंगे, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और ऊपर फाइव सिक्स जा थर्टी और बचेगा वन फाइव, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, अब सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, तो ये सब कैंसिल आउट होगा, ऊपर बचा नाइन, यानी कि nine equal to N minus one. तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन इधर चला जाएगा, N equal to nine plus one, तो कितना आ जाएगा, एन इक्वल टू आ जाएगा टेन, यानी दस हफ्ते लगेंगे उनकी जो वीकली सेविंग है ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव तक पहुंचने में, ठीक है। चलिए तो आंसर आ गया हमारा कितना, टेन वीक, ठीक है। ठीक है, इस तरह से ये लास्ट क्वेश्चन था इस एक्सरसाइज का। पूरी एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो गई है। अगर आपको फिर भी किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। Okay, thank you.